अजादी की अमरित महोत्सो और स्वतंत्रता दिवस के 76 बर्सगाड पर आराश शहर सहीत भोजपुर जिले के प्रतिष्टित जाच घर थाइरो के अर्भी से छूट लेकर आया है 12 से 15 अगस्त तक इस लैब बे सभी तरह की जाच पर 50 पर 30 सत की छूट दी जा रही है ओफर से जुरी जनकारी देते हुए लैब के प्रप्राइटर बबलु सिंग ने बताया कि पिछले 20 सालों से हम लोग भोजपुर जिले में लोगों की सेवा कर रहे हैं लैब के 20 बर्स पुरा होने पर और अजादी के अमरित महुत्साओ और सरतनता दिवस के मौके पर एक खास ओफर पूरे चीले के लोगों के लिए लाया गया है जो कि 12 से 15 अगस्त तक चलेगा बबलू सिंग ने बताया कि हमारा जाँच घर बिहार के उन चार जाँच घरों में से एक है जिसे एन एबील दौरा मनने अता प्रप्त है फैरो केयर से जाँच के बाद मिले इए रिपोर्ट पूरे देश के अस्पतालों में मनने होती है उन्होंने कहा कि हमारा सेंटर जो कि आरा के सहीद बहुन चौक पर है सिनियर सिर्जन के लिए भी लैब दौरा बिसेश चूट दी जा रही है लैब में आकर वो आसानी से लाब ले सकते हैं इसका लाब वो आजिवन भी ले सकते हैं बबलू सिंग ने को दारन देते हुए बताया कि अगर किसी पेसेंट को पहले थायराइट टेस्ट के लिए पांस रुपया देना होता था उसे बारा से पंदरा अगस्त तक महज दो सपचास रुपया देना होगा कि बीस वर्ष पूरा होने पर आरा में तमाम मेडिया के साथियों का मैं अपने संस्थान में स्वागत करता हूं कि सबसे पहले थायरों के बारें बताना चाहेंगे यह बीस्व की सबसे बड़ी थायराइट टेस्टिंग लिबरेट्री है और यह जो सेंटर है आपका आरा में पूरे बिहार का सिर्फ चौथा सेंटर है जो एने वी एल से एफ्लियेटेड है एने वी जो है एक मानक संस्था है परियोग सालाओं का जो भारों सरकार द्वारा दर्धारी कुरता है और यह सेंटर आरा के सहीद भौन चौक पर है लोकेशन है महावेट टोला जो भी हेल्थ प्रोफाइल होता है थायरोप्यर का उस पर पचास पर तीसता डिसकाउंट दिया जाएगा साथ ही साथ 20 वर्ष पूरा होने के उपलक्ष में जितने भी सिनियर सिटीजन है हमारे उनको सुगर फास्टिंग और पचास रूपए के दर से जब तक वो जीवीत रहेंगे तब तक करेंगे साथ ही हम लोग अपना एक सोसल वर्क प्रोग्राम भी चलाते हैं कि कैंसर का कोई पेसे जो तहीं दिखवा रहा है और वह ट्रीट्मेंट के दौरान खॉलो अप में आता है अपने यहां कि डॉक्टर बोलते हैं तीन महीने बाद आईएगा तीन महीने बाद जाने पर उनक प्रेसिस वाले मरी योगा क्या है वो जाच कितना का भी तो नहों हो उनका आधा पैसा लिया जाता है हमारे यह जो बारा तारीक से पंदर तारीक के बीच में दाइसार रुपए में करेंगे कि यह जाच हो दस जार का हो दो हजार का हो यह सो रुपय का हो वह 50 परसेंट चलेगा तुम दिना चार दिने तर्फ नहीं कोई काड नहीं सिर्फ अपना आधार काड बिखाएंगे अगर उस पर उनका उम्र पचास से जादा होगा तो उनका सुगरफाश्टिंग पचास उपर में करेंगे अजादी की अमरित महोत्सो और सतंतरता दिवस के 76 बरसगाड पर आराश शहर सहीत भोजपुर जिले के परतिश्टित जाजप घर थायरो के अर्भी से छूट लेकर आया है 12 से 15 अगस्ट तक इस लैब में सभी तरह की जाज़ पर 50 पर 30 सथ तक की छूट दी जा रही है ओफर से जुरी जनकारी देते हुए लैब के प्रप्राइटर बबलू सिंग ने बताया कि पिछले 20 सालों से हम लोग भोजपुर जिले में लोगों की सेवा कर रहे हैं लैब के 20 बर्स पुरा होने पर और अजादी के अमरित महुत्सव और सरतनता दिवस के मौके पर एक खास ओफर पूरे चीले के लोगों के लिए लाया गया है जो की 12 से 15 अगस्ट तक चलेगा बबलु सिंग ने बताया कि हमारा जाँच घर बिहार के उन चार जाँच घरों में से एक है जिसे एन एबियल दौरा मनने अताप्राप्त है थैरोकेर से जाँच के बाद मिले रिपोर्ट पूरे देश के अस्पतालों में मननने होती है उन्होंने कहा कि हमारा सेंटर जो की आरा के सहीद बहुन चौक पर है सिनियर सिर्जन के लिए भी लैब दौरा बिसेश चूट दी जा रही है लैब में आकर वो असानी से लाब ले सकते हैं इसका लाब वो आजीवन भी ले सकते हैं बबलू सिंग ने को दारन देते हुए बताया कि अगर किसी पेसेंट को पहले थायराइट टेस्ट के लिए 500 रुपया देना होता था उसे 12 से 15 अगस्त तक महज 250 रुपया देना होगा करके 20 वर्ष पूरा होने पर आरा में तमाम मीडिया के साथियों का मैं अपने संस्थान में स्वागत करता हूँ सबसे पहले थायरों के बाहर के बारे में बताना चाहेंगे यह बिस्व की सबसे बड़ी थायराइट टेस्टिंग लिबरेटरी है और यह जो सेंटर है आपका आरा में पूरे बिहार का सिर्फ चौथा सेंटर है जो एने वी एल से एफलियेटेड है एने वी जो है एक मानक संस्था है परियोग सालाओं का जो भारत सरकार द्वारा निर्धारी करता है और यह सेंटर आरा के सहीद भौन चौक पर है लोकेशन है महवेट टोला 20 वर्स पूरा हो रहा है साथी पतनतता दिवर्स के ओसर पर 12 तारिक से 15 तक आपके जांच में कुछ उपर है क्या उपर है किस तरिके कई उपर है जो भी हेल्थ प्रोफाइल होता है थायरोप्यर का उस पर 50 पर 30 का डिस्काउंट दिया जाएगा साथी साथ 20 वर्स पूरा होने के उपलक्ष में जितने भी सिनियर सिटीजन है हमारे उनको सुगर फास्टिंग और पीपी 50 रूपय के दर से जब तक वो जिवीत रहेंगे तब तक करेंगे साथ ही हम लोग अपना एक सोशल वर्क प्रोग्राम भी चलाते हैं कि कैंसर का कोई पेसे जो कहीं दिखवा रहा है और वह ट्रेट